एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और DoitwithRuchi में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊँगी कि बची हुई रोटी से noodles कैसे बनाते हैं। तो फिर आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। noodles बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच रोटी ली हैं। ये मैंने रात में रोटी बनाई थी, वो बच गई हैं सुबह। मैं ब्रेकफास्ट में इनके noodles बनाऊँगी। रोटी को इस तरीके से रोल कर लेंगे और चाकू से इसके पतले पतले स्लाइसेस काटेंगे। बहुत ही आसानी से ये कट जाते हैं, इनको काटने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और इसी तरीके से मैं अपने पांचों रोटी के स्लाइसेस कट कर लूँगी। बहुत ही बढ़िया noodles बनके तैयार होते हैं रोटी के। आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये रोटी के noodles हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। ऐसे ही मैं अपने पांचों रोटी के noodles कट कर लूँगी। मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है, दो हरी मिर्च हैं बारीक कटी हुई, दो लहसुन की कलियाँ बारीक कटी हुई, एक टमाटर लिया है, इसको भी बारीक कट कर लिया है, एक शिमला मिर्च ली है, इसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब एक पैन रख देंगे गैस पे। इसमें मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। अब ऑयल बस गर्म हो जाएगा। इसके बाद हरी मिर्च डाल दी है, लहसुन डाल देंगे और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद प्याज डालेंगे और प्याज को भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं हमें भूनना है इनको, बस हल्का सा इसको हम फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा भुन गया। इसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे अपना, और टमाटर को भी बस हल्का सा मिलाएँगे। इसके बाद हमने शिमला मिर्च डाल दी है। आप अपने मनपसंद और भी सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हैं, गाजर, बंद गोभी, बीन्स वगैरह। इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इसको ढक के रख देंगे एक मिनट के लिए, बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाए हमारी सब्जियाँ। बस हमारा एक मिनट हो गया है। इसके बाद हम मसाले ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, धनिया पाउडर डाला है आधी छोटी चम्मच, Garam masala आधी छोटी चम्मच डालेंगे, Chat masala डालेंगे आधी छोटी चम्मच, Khatai powder आधी छोटी चम्मच, और इसको मसालों को हम अपने को भून लेंगे।
मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब मैं टोमेटो केचप डालूँगी। मैंने यहाँ पर तीन टेबल स्पून टोमेटो केचप लिया है। आप इसमें सोया सॉस और Green chilli सॉस भी डाल सकते हैं। हल्का सा गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसको हल्का सा भूनेंगे। अब हम इसमें अपने noodles ऐड करेंगे, रोटी के जो कट किए थे वो, और इनको हम अच्छे से मसालों में मिक्स कर देंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इसको अब हम मिक्स कर देंगे अच्छे से और एक मिनट के लिए ढक के रख देंगे, जिससे कि हमारी जो रोटी है वो सॉफ्ट हो जाएँगी और अच्छे से मिक्स भी हो जाएँगी मसालों में। आप भी इसको एक बार ज़रूर देखें बना करके, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती हैं, ये बच्चों को भी खूब पसंद आती हैं और इससे आपकी रोटियाँ भी वेस्ट नहीं होंगी। noodles हमारे बनकर तैयार हैं।